Hello Friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम जिस project पे काम करेंगे वो होगा एक wireless headphone, जिससे आप कॉलिंग भी कर सकते हैं। और ये जो headphone मैं बना रहा हूँ दोस्तों, वो मैं मीवी के ख़राब पड़े हुए headphone से ही बनाऊँगा। और आप, अगर आपके पास ऐसा कोई सर्किट नहीं है तो आ, भी आप बना सकते हैं। पिछले मैंने एक स्पीकर बनाया था, wireless स्पीकर, उसमें सेम प्रोसेस में वही headphone बन जाएगा। बस आपको जहाँ पे मैंने बड़े स्पीकर यूज़ किए हैं उसकी जगह आप छोटे headphone के जो स्पीकर आते हैं वो आप यूज़ कर लीजिए। बिल्कुल प्रोसेस सेम रहेगी। डिज़ाइन जो आप चाहें, जैसा आपको पसंद हो वैसा आप डिज़ाइन कर सकते हैं। तो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप video को पूरा देखें और video को लाइक ज़रूर करें, और जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर ले लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रहा हूँ मीवी के जो headphone है, जो कि मैंने कुछ ही महीनों पहले परचेज़ किए थे। ये तो बीच में ब्रेक कर गया, टूट गया कैसे भी करके। तो ये देखिए, इसका जो साउंड है वो काफ़ी अच्छा होता है दोस्तों। और बीच का इसमें जो कॉलिंग वगैरह सारा जो भी हमें ज़रूरत होती है वो, और इसका जो बैकअप है वो भी बहुत अच्छा है। पूरा दिन अगर आप गाने सुनना चाहते हो तो पूरा दिन आप easily सुन सकते हो। अगर सिर्फ आप कॉलिंग पे ही रहना चाहते हो तो कॉलिंग आपकी दो से तीन दिन तक चलेगा। तो मैं पहले इसको चेक करवा के दिखा देता हूँ कि ये सही है या नहीं है। तो सबसे पहले इसको बीच से लॉन्ग प्रेस करके ऑन करेंगे, फिर इसको मोबाइल से bluetooth से कनेक्ट करेंगे। तो ये देखिए, मीवी टी बीट्स एक्टिव सौ परसेंट बैटरी दिखा रहा है, तो बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है। अभी हम इसको मॉडिफाई करेंगे। तो सबसे पहले हम कोई भी नुकीली चीज़ लेके इसको बीच से खोल लेंगे। आ, ये इसके कुछ लॉक हैं दोस्तों, वो टूट जाते हैं और निकल भी आएंगे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे निकाल लिया है। ये देखिए, काफ़ी छोटा और बहुत ही कंजेस्टेड सर्किट है ये। ये देखते हैं मीवी के, क्योंकि मैं भी इसको पहली बार ही ओपन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे इसको ओपन करके देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो इसके अंदर है दोस्तों एक बैटरी है दो सौ बाईस एम एच की। तो दोनों साइड के दोनों स्पीकर में दो बैटरियाँ हैं दो सौ बाईस, दो सौ बाईस एम एच की। और ये है इसका प्रॉपर पूरा सर्किट, जिसमें चार्जिंग, इसमें चार पॉइंट हैं दोस्तों, वो आगे मैं आपको दिखाऊंगा। तो इसमें से जो हमें जो चीज़ चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। एक पीसीबी सर्किट पूरा, दोनों बैटरियाँ, और एक जो, जो पीसीबी सर्किट का जो कवर था जिसमें वॉल्यूम अप डाउन और ऑन ऑफ का था, वो, वो दोनों हमें काम में लेने हैं। और जो उसके बाद मैं आपको पहले इसका सर्किट बता देता हूँ। दोनों साइड दोस्तों इसमें बैटरी कनेक्ट होती है, आर माइनस आर प्लस, मतलब स्पीकर के कनेक्शन है ये राइट साइड के स्पीकर के, और जहाँ पे B one B minus B plus लिखा है वो बैटरी के नेगेटिव और पॉजिटिव है। ऐसे ही same L minus L plus और बी माइनस बी प्लस, तो ये बैटरी के और लेफ्ट साइड के स्पीकर के दोनों में सेम कनेक्शन है। तो यहाँ पे मैं मार्केट से दस दस रुपये के दो स्पीकर लेके आया हूँ दोस्तों।
इन्हीं स्पीकर का हम हमारे headphone में यूज़ करेंगे। और एक हमें चाहिए रिबन, जो कि आपको पाँच रुपये पर मीटर मिल जाएगा। आपको आधा मीटर की ज़रूरत होगी इसमें। और एक मैं यहाँ पे तिरसठ एम एम की पाइप ले रहा हूँ, छोटा सा टुकड़ा हमें चाहिएगा, मुश्किल से तीन इंच का हमें टुकड़ा चाहिएगा, मेरे पास थोड़ा बड़ा है। और एक हमें लगभग एक फीट के आसपास जो भी आपके जो सर है उसकी साइज़ के अकॉर्डिंग आप कोई भी पीवीसी पाइप आप इलेक्ट्रिकल शॉप जहाँ पे होती है उसके ऊपर ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो पीस काट लिए हैं एक एक इंच के, और जो तीसरा पीस मैंने काटा उसको मैंने बीच से अलग अलग कर लिया इसका कवर बनाने के लिए। डिज़ाइन दोस्तों जो भी आपके पास हो आप यूज़ कर सकते हैं। और मैंने जो पीवीसी पाइप एक और ली थी एक इंच की, उसको मैंने फ्लैट कर लिया है गैस के ऊपर बीच से काट के, उसके बाद गैस के ऊपर गर्म करके और इसको सीधा करके फ्लैट कर लिया है और इसकी पीवीसी सीट बना ली है। अब हम मार्क करेंगे जो कि हमें पूरा हमारा जो हेड कवर होके आएगा, तो उतने साइज़ का हम काटेंगे। आप अपने हेड का पूरा माप ले लीजिए, उसके अकॉर्डिंग आप पीवीसी पाइप छोटा या बड़ा ले सकते हैं। तो इसमें कोई मेजरमेंट की कोई वो है नहीं, जो भी आपका जो साइज़ है उसके अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने कुछ डिज़ाइन भी कर दिया है, आप चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत है भी नहीं, तो मैं इसमें दिखाना नहीं समझा। तो इसको थोड़ा सा हम लाइटर की हेल्प से गर्म करके और इसको सीधा करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा अंदर की साइड माउंट है। इसको हम थोड़ा सा गर्म करके और इसको सीधा कर देंगे। और आगे क्यों सीधा किया वो भी आपको पता लग जाएगा। ये देखिए हम इसको इस तरह से फिक्स करेंगे तो कि हमारा जो headphone होगा वो मूवेबल होगा दोस्तों, इजीली वो आपके कान को पूरे को कवर करेगा। तो ये देखिए इसी तरह से हम डिज़ाइन करें। अब मैं दोनों साइड ड्रिल मशीन से होल कर दूंगा। अगर आपके पास ड्रिल मशीन नहीं है तो कोई भी घर पे सुई या जो सुई धागा होते हैं उसकी जो सुई को गर्म करके भी आप कर सकते हैं। तो ये मैं यहाँ पे एल्युमिनियम का वायर ले रहा हूँ और उसके दो मैंने छोटे छोटे टुकड़े काट लिए हैं। उन दोनों को दोनों साइड जहाँ पे हमने होल किए हैं उसके ऊपर डाल देंगे और डालने के बाद उसको फेविक्विक की हेल्प से उसको चिपका देंगे और फिर ये हमारा होल्डर बन जाएगा, जो कि हमारे जो दोनों साइड का जो हेड headphone होगा उसको होल्ड करने का काम करेगा और मूवेबल भी रहेगा ये। तो ये देखिए इस तरह से आप कर सकते हैं इसको। ये देखिए, तो ये देखिए मैंने दो तैयार कर लिए हैं इसी सेम प्रोसेस के साथ। अब हम आगे का शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं इसके ऊपर होल कर लेता हूँ ताकि हमें यहाँ से वायर भी सप्लाई देनी पड़ेगी। तो दोनों साइड दोनों पीस के ऊपर मैं ऐसे ही होल करूँगा और इसको वायर के लिए स्पेस बनाऊँगा। तो ये देखिए वायर के लिए पहले सीट भी लगानी होगी, तो पहले मैं सीट लगा देता हूँ, उसके बाद वायर का भी सेम प्रोसेस के साथ हम होल करेंगे। तो यहाँ पे मैं फेविटाइट का यूज़ कर रहा हूँ, आप भी एल्ड्राइट वगैरह का ही यूज़ करें। यहाँ पे ग्लू गन और फेविक्विक का भी आप यूज़ कर सकते हैं, तो मैं एलराइट का, फेविटाइट का यूज़ कर रहा हूँ, आप एलराइट का भी कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो सक्सेस रेट है वो अच्छा है। तो ये देखिए दोनों मैंने चिपका लिए हैं, सूख भी गए हैं। ये देखिए दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, अट्रैक्टिव लग रहा है दोस्तों। अब मैं एक एमडीएफ बोर्ड का टुकड़ा ले रहा हूँ और जो हमने headphone के साइज़ का जो पीवीसी तिरसठ एम एम का पीवीसी पाइप काटा था उसके साइज़ का हम बनाएंगे। ऐसे हमें चार पीस काटने हैं दोस्तों, सेम इसी तरह से। तो मैं काट के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने चार पीस यहाँ पे काट लिए हैं, क्योंकि ये अगर मैं पूरा मैंने आपको दिखाया नहीं, अगर दिखाने लग जाऊँ तो काफ़ी बड़ा video बन जाएगा, इसलिए मैंने जल्दी जल्दी और फास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखा दिया है। तो देखिए जो स्पीकर है उसकी साइज़ का हम यहाँ पे मार्क कर लेते हैं दोनों जो एमडीएफ बोर्ड है उसके ऊपर, और हम उसमें होल कर देंगे। होल आप किसी तरह से कर सकते हैं, ऐसे दो, दो, दो एमडीएफ बोर्ड के जो सर्किल हमने काटे थे उसके ऊपर हम होल करेंगे, और एक एमडीएफ बोर्ड के ऊपर हम हमारा जो ऑन ऑफ का स्विच लगेगा उसके ऊपर उसके माप के अकॉर्डिंग उसको भी काटेंगे। तो मैं आगे आपको और दिखाता हूँ पूरा प्रोसेस करके। ये देखिए दोनों के ऊपर मैंने होल कर लिए थे। अब इसके ऊपर हम स्पीकर को चिपकाएंगे। स्पीकर को चिपकाने के लिए भी मैं फेविटाइट का ही यूज़ करूँगा। यहाँ पे आप फेविक्विक या ग्लूगन का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि फेविक्विक का अगर आप यूज़ करोगे तो स्पीकर ख़राब हो सकता है, और अगर ग्लूगन का यूज़ करते हो तो वो हिल सकता है इधर उधर, तो इसलिए लूज़ रह सकता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे फेविटाइट का यूज़ कर रहा हूँ। और थोड़ा हम कलर भी करेंगे इसके ऊपर। तो पहले मैं इसकी बॉडी के ऊपर वाइट कलर, और जो हमारे headphone होंगे जो हमारे कानों के ऊपर आएंगे उनको, उनके ऊपर मैं ब्लैक कलर करूँगा। और कलर आप अपनी पसंद का कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो, येलो, रेड, ब्लू, जैसा आप चाहें वैसा आप कर सकते हैं। तो मेरे को, मेरे पास दो अवेलेबल था यहाँ पर, एक वाइट और ब्लैक। तो मैं इसके ऊपर पेंट कर देता हूँ। पेंट करने के बाद मैं आगे की प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं रिबन वायर ले लेता हूँ। तो हम रिबन वायर इतना आपकी आपने जो पाइप की लेंथ ली है, जितने आपने कटिंग की है उसके अकॉर्डिंग आप काट लें। हमें चार वाई चार वायर चाहिए होंगे दोस्तों, लगभग एक फीट के चा, चार वायर चाहिए होंगे। तो मैं यहाँ पे चार वायर इसमें से निकाल लेता हूँ और इसके मैं एक साइड के कनेक्शन आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। जहाँ पे बैटरी का माइनस है वहाँ पे ब्लैक वायर कनेक्ट करेंगे, और जहाँ पे प्लस है वहाँ पे रेड वायर कनेक्ट करेंगे। कोई भी कलर आप ले सकते हैं, लेकिन आपको ये याद रहना चाहिए कि आपने कौन सा वायर कहाँ कनेक्ट किया। वैसे ही हम स्पीकर को स्पीकर के ऊपर ब्लैक और रेड जो भी कॉम्बो प्लस और माइनस के ऊपर वायर कनेक्ट कर देंगे।
तो जो तिरसठ एम एम का हमने जो काटा था उसमें एमडीएफ का मैं बॉक्स भी उसमें सेट कर दिया है। अब मैं उसमें से वायर निकाल के इसके अंदर बैटरी और स्पीकर को फिक्स कर देता हूँ। मैं आपको एक पूरा करके दिखाऊंगा और दूसरा आपको मैं स्किप कर दूंगा क्योंकि इसके लगाने की जो प्रोसेस होगी दोस्तों वो सेम रहेगी। और इसको कोई भी अच्छे से स्लोली स्लोली ऐसे ऐसे ठोक दें इसको तो अच्छे से फिक्स हो जाएगा। तो मैं अब इसके अंदर, इसकी बॉडी के अंदर मैं इसको फिट कर देता हूँ हमारे headphone के स्पीकर्स को। ये देखिए, देखने में काफ़ी अच्छा और अट्रैक्टिव लग रहा है दोस्तों, मेरे को तो काफ़ी अच्छा लग रहा है पर्सनली। ये देखिए, मैंने वायर को यहाँ पे ग्लू गन, सॉरी फेविक्विक की हेल्प से चिपका दिया है और मैंने पूरा सर्किट भी कनेक्ट कर दिया है। मैंने यहाँ पे चार्जिंग के लिए एक जुगाड़ बनाया है दोस्तों। आगे ये चार्जिंग पिन है और दूसरी तरफ फीमेल पोर्ट है। मेल और फीमेल को एक जगह कनेक्ट कर दिया क्योंकि हमारे पास जो चार्जिंग का ऑप्शन वो नहीं था, क्योंकि अगर मैं इसको हटाने लग जाऊंगा तो ये सर्किट ख़राब हो सकता है, इसलिए मैंने एक मेल और फीमेल को कनेक्ट करके और इससे डायरेक्ट हम चार्ज करेंगे। ये आपको कोई भी पुराने चार्जर से आप चार्जर की जो केबल होती है उससे निकाल सकते हैं। तो हमें इसको दे देखिए, मैंने ऑन ऑफ स्विच और वॉल्यूम अप एंड डाउन का भी इसके अंदर ऊपर चिपका दिया है ग्लू गन की हेल्प से, इसकी बॉडी से पूरा कवर कर दिया है। और ये इसका जो चार्जिंग पोर्ट का कवर था वो मैंने हटा दिया है। अब मैं इसको चार्जिंग केबल से कनेक्ट कर देता हूँ डायरेक्ट। ये हमेशा इससे कनेक्टेड रहेगी दोस्तों। और जो हमारा चार्जर होगा, चार्जिंग पिन होगी, वो बाहर की तरफ होगी। ये देखिए, मैंने इसके अंदर फिक्स कर दिया है पूरा। तो इसमें कोई दिखाने लायक कुछ था नहीं, इसलिए मैंने आपको नहीं दिखाया। तो मैं अब इसके अंदर जो हमारा स्पीकर है वो भी एमडीएफ बोर्ड के साथ चिपका दिया था मैंने, वो भी फिक्स कर देता हूँ इसके ऊपर। ये देखिए, अब हमें सिर्फ इसको फोल्ड करना है। आपको गैस के ऊपर ले जाके हल्का सा गर्म करके और आप अपनी साइज़ के अकॉर्डिंग और मैच करके इसको फोल्ड कर सकते हैं। तो मैं फोल्ड करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, मैंने फोल्ड कर लिया है इसको। देखने में काफ़ी अच्छा और अट्रैक्टिव लग रहा है दोस्तों। मैंने वापस से हल्का सा पेंट भी कर दिया वायरिंग के ऊपर। आप चाहें तो वायरिंग के ऊपर वाइट टेप भी चिपका सकते हैं अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा। तो मैं यहाँ पे एक बर्तन स्क्रब जो होता है उसका फोम ले रहा हूँ और उसके ऊपर चिपकाऊंगा मैं, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा था इसलिए मैंने पूरी प्रोसेस आपको नहीं दिखाई। आपको बस उसके साइज़ का काटना है और बीच में होल करके इसके ऊपर लगा देना है। ये देखिए इस तरह से।
अब मैं आपको इसको चार्ज करके दिखा देता हूँ। इसमें चार्जिंग का जो लाइट है वो भी मैं दिखा देता हूँ। जब आप चार्ज करोगे तो इसमें रेड लाइट आएगी और जब ये फुल्ली चार्ज हो जाएगा उसके बाद में लाइट ब्लू हो जाएगी। तो मैं चार्जिंग फुल करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए लाइट ब्लू हो चुकी है क्योंकि हमारी जो बैटरी है दोनों वो फुल हो चुकी है। अब मैं आपको मोबाइल से कनेक्ट करके दिखाऊंगा। पहले इसको लॉन्ग प्रेस करोगे तो ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद में bluetooth ऑन करके आप इससे कनेक्ट कर सकते हैं easily. तो ये मेरे पास पहले से कनेक्टेड था, इसलिए ये पहले से ही bluetooth ऑन करते ही ऑटोमेटिक आ गया। तो ये देखिए मीवी यहाँ पे बैटरी का ऑप्शन भी दिखा देता है कितनी बैटरी आपकी बची है। तो मैं आपको यहाँ पे गाने सुना के दिखा देता हूँ। तो गाने तो नहीं है, ये म्यूज़िक है एन सी एस। अगर गाने सुनाऊंगा तो आपको कॉपीराइट का इशू हो सकता है, इसलिए मैं आपको एन सी एस का नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक सुना देता हूँ। बहुत अच्छा म्यूज़िक है दोस्त, म्यूज़िक बजता है और उसका साउंड भी बहुत प्यारा है दोस्तों। ये देखिए, इसे इतनी दूर से भी काफ़ी आवाज़ आ रही थी और जैसे मैं कैमरे के स्पीकर के पास लेके आ रहा हूँ, माइक के पास लेके आ रहा हूँ, तो आवाज़ काफ़ी गूंज रही है। आप अगर अच्छे से सुनना चाहते हैं तो इसमें बैटरी का, ओ, सॉरी, headphone का यूज़ ज़रूर करें। इसमें आप वॉल्यूम कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको कम और ज़्यादा करके दिखा रहा हूँ। तो जैसे ही आप कम ज़्यादा करोगे तो आपके मोबाइल में उसके नोटिफिकेशन आपको दिखाएगा, आइकन आ जाएगा वॉल्यूम अप एंड डाउन का। और आज इसमें आप कॉलिंग भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होएगी। बहुत ही अच्छा बना है दोस्तों। दोस्तों ये जो headphone मैंने बनाया है तो उसमें आपको मैंने शायद बैकअप के बारे में नहीं बताया। इसका जो बैकअप है दोस्तों, अगर आप फुल बैटरी चार्ज कर लेते हो तो इसमें पूरे दिन कॉलिंग और म्यूज़िक सुन सकते हो ईजिली, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, और बहुत अच्छे से घर पे बना सकते हो। तो अगर आप यहाँ तक आए हैं तो video को लाइक ज़रूर करके जाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ऑल द बेस्ट. बहुत बहुत धन्यवाद आपका video देखने के लिए।